Good morning class today is your computer class आपका न्यू चैप्टर है fun with Tux Paint Tux Paint एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिस पे आप ड्रॉ और कलर कर सकते हो पिक्चर्स को कंप्यूटर में, ठीक है? Tux Tux Paint is simple and free hand drawing program which is use to draw and colour pictures pictures को बनाने और कलर करने में काम आता है। Starting Tux Paint Tux Paint start कैसे करते हैं? सबसे पहले कंप्यूटर के स्टार्ट बटन पे जाते हैं, उसके बाद ऑल प्रोग्राम्स पे जाएँगे, फिर टक्स पेंट फोल्डर में जाएँगे और उसके बाद टक्स पेंट को जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके से उसकी स्क्रीन खुल जाएगी, ठीक है? Tux Paint window will appear on the monitor. ये जो स्क्रीन आपके पास सामने खुलेगी, यहाँ पे इसके टूल्स होंगे, यहाँ पे इसके ब्रशेज होंगे और इस तरीके से आपके सामने एक ब्लैंक स्क्रीन खुलेगी जहाँ पे आप यहाँ बीच में कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। When Tux Paint open the title screen appears on the monitor, click on it to go to the main screen. Title screen से आप अंदर स्क्रीन पे जाओगे। The main screen of Tux Paint has following parts. अब देखो इसमें कौन कौन से पार्ट होते हैं। सबसे पहले होता है आपका टूल बार। टूल बार जो मैं बता रही हूँ ये वाला पार्ट, ठीक है। It is on the left side of the Tux Paint window. It has various tools. इसमें देखो सब अलग अलग तरीके के टूल्स है, paint, stamp, lines, shapes, text, ठीक है। ड्राइंग कैनवास, ये जो बीच का एरिया होता है इसका, इसे बोलते हैं हम ड्राइंग कैनवास, जहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं पिक्चर। सेलेक्टर, सेलेक्टर जो होता है वो होता है आपका, it is on the right side of the Tux Paint window. When we select a tool from a tool bar, various option of the tool appear on the selector. जब आप कोई भी इनमें से कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तो साइड में वो आपको दिखता है कि उस सेलेक्टर टूल पर, सेलेक्टर जो विंडो होती है उस पर दिखता है कि आपने इसमें क्या सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। Colour palette, it is the bottom of the Tux Paint window. We can pick the colour of our choice from here. Colour palette जो होता है, जो ये यहाँ पे ये नीचे देखो बना हुआ है, इसमें अलग अलग कलर, इसमें से हम कोई सा भी अपनी चॉइस का कलर फिल कर सकते हैं। Help area, this area is below the colour palette. It shows helpful tips and other information while working in Tux Paint. ये यहाँ पे जो हेल्प एरिया है, यहाँ पे आपके बीच बीच में इंस्ट्रक्शंस आते रहते हैं और वो आपको कोई भी जो भी हेल्प की चीज़ें होती है वो बताता रहता है सॉफ्टवेयर खुद, ठीक है। Paint tool, the paint tool is use to draw free hand drawing. Paint tool जो होता है वो किस काम आता है, ये एक ब्रश की तरह होता है, इससे आप फ्री हैंड कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। To use the paint tool follow these tips. क्या क्या ये करना चाहिए उसके लिए, सबसे पहले पेंट टूल पे क्लिक करेंगे जब आप यहाँ पे, उसके बाद कोई सा भी ब्रश, वो ब्रश के टाइप्स बताएगा, आप कोई सा भी मोटा पतला कैसा भी ब्रश ले सकते हैं। उसके बाद आप कोई कलर ले सकते हैं कलर बॉक्स में से, then move the pointer of the, और उसके बाद आप जब स्क्रीन पे उस ब्रश को ऐसे जब ड्रैग करेंगे तो वो उस अकॉर्डिंग जो जैसा जिस भी शेप में आप बनाना चाहोगे उस शेप में आपकी पिक्चर बन जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है इरेजर टूल। अच्छा, अब आपने सपोज कुछ गलत कर दिया तो you can use eraser tool to remove any part of your drawing. अपनी ड्राइंग का कोई भी पार्ट आप इरेज कहीं पे भी करना चाहते हो तो आप इरेजर टूल यूज़ कर सकते हो। Any shape of the eraser आप सेलेक्ट कर सकते हो, छोटा बड़ा कैसा भी, ठीक है? उसके बाद move the pointer to the drawing canvas keeping the left mouse button press drag the mouse over the part of the picture to be removed ठीक है? और यहाँ पे लाने के बाद आप जब लेफ़्ट बटन को क्लिक करके कंटिन्यू और जब माउस को इस तरीके से यहाँ पे ड्रैग करोगे स्क्रीन पे तो जहाँ जहाँ पे आप चाहते हो वो वो पार्ट आपका इरेज हो जाएगा। नेक्स्ट है stamp tool you can use stamp tool to draw nice colourful pictures already पहले से बने हुए उसमें पिक्चर्स होते हैं, जैसे स्टैम्प लगता है ना, हम किसी चीज़ को सील जैसे सील लगती है हमारी तो उस पर जो बना हुआ होता है वो प्रिंट आपकी इस पर आ जाता है पेपर पे। सेम वैसे ही यहाँ पे होता है। Click on the stamp tool in the tool bar tool bar में जाके आप कलेक्ट सेलेक्ट करोगे। क्लिक ऑन एनी स्टाम्प अपनी चॉइस के किसी भी स्टाम्प को आप कलेक्ट सेलेक्ट करोगे। Move the pointer to the drawing canvas left click at the position where you want to place the stamp और जहाँ पे भी कहीं भी, जैसे देखो यहाँ पे बटरफ्लाई वाले फ्लावर्स वाले फ्लैग है पेंगुइन कोई सा भी स्टाम्प जो भी आपको चाहिए, वो आप यहाँ पे लाके जब क्लिक करोगे तो वो स्टाम्प यहाँ पे आ जाएगा। You will notice the stamp appears on the drawing canvas और यहाँ पे वो स्टाम्प मिल जाएगा। देखो ये यहाँ पे इतने सारे स्टिकर्स की तरह है कि इनमें से आप किसी को भी यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो। ओके now आपका लेसन कंप्लीट हो गया। आप इसको वापस से एक बार अच्छे से रीड कीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसकी एक्सरसाइज करवाऊंगी।